हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? सो गाइस, मैं हूं बुलबुल और आज मैं आपके साथ एक मेकअप लुक शेयर करूंगी जिसे हम बोलेंगे wedding guest makeup look, Muslim wedding guest makeup look guys. So अगर आपको इस तरीके की वीडियोस अच्छी लगती हैं मेकअप एंड डीआईवाईज तो मेरे चैनल को अभी की अभी सब्सक्राइब कर लीजिए एंड चैनल को शेयर कीजिए सबके साथ में। सो गाइज़, अगर मैं अगर आपको ये मेकअप लुक सीखना है, अगर आपको ये मेकअप लुक अपने लिए रिक्रिएट करना है, सो गाइज़ आप इसको कर सकते हैं। मेरी पूरी वीडियो एंड तक देखिएगा। और गाइज़ ये मेकअप लुक कैसा लग रहा है आप मेरे को मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। गाइज़ मैंने इसमें कोई एक्स्ट्रा मेकअप यूज़ नहीं किया है, बहुत ही मिनिमम प्रोडक्ट के साथ मैंने ये मेकअप क्रिएट किया है। सो, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में मेरे को बताइएगा कि आपको मेरे मेरी मेकअप ट्यूटोरियल कैसा लगा। बहुत ही सिंपल स्टेप्स के साथ मैंने इसको किया है। सो गाइज़ अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, मैं इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो चलो आगे मिलते हैं, मेरी वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, एंजॉय कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। तो चलो मिलते हैं।
तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैंने यहाँ पे अपनी फेस को मॉइस्चराइज़ किया है। आप किसी भी अच्छे मॉइस्चराइज़र को यूज़ कीजिए, यहाँ पर थोड़ा सा थिक होना चाहिए वो। और यहाँ पर अपने फेस को सबसे पहले मॉइस्चराइज़ कीजिए क्योंकि मॉइस्चराइज़ करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है हमारे अच्छे बेस के लिए। और अगर आप मॉइस्चराइज़र करते हैं तो आपका मेकअप जो है वो लॉन्ग लास्टिंग बन जाता है और वैसे भी विंटर्स है तो आपका जो मेकअप है वो ज़्यादा ड्राई नहीं लगेगा। तो गाइज़ मैं यहाँ पर नेक्स्ट यहाँ पर लगा रही हूँ पॉन्ड्स की क्रीम। आप किसी भी तरह की क्रीम लगा सकते हैं, अगर आपके पास फेयर एंड लवली क्रीम है तो वो भी लगा सकते हैं, अगर आपके पास बीबी या सीसी क्रीम है तो वो भी आप लगा सकते हैं गाइज़। इससे क्या होगा, आपके फेस का जो बेस है काफ़ी अच्छा बनेगा और आपके जो थोड़े बहुत डार्क स्पॉट्स हैं वो भी हाइड हो जाएंगे। नेक्स्ट मैं यहाँ पर ले रही हूँ स्टिक फॉर्म एम एम का स्टिक फॉर्म कंसीलर ले रही हूँ। सो गाइज़ इसको मैं यहाँ पे अपने डार्क एरियाज़ को हाइड कर रही हूँ, जो मेरे थोड़े बहुत डार्क सर्कल्स हैं, और अपने ब्रोंज के एजेस को क्लीन कर रही हूँ, एजेस को क्लीन कर रही हूँ अपने एम एम के कंसीलर से। सो, आपको कुछ इस तरह से मेकअप करना है। अगर गाइज आपको बिल्कुल भी मेकअप नहीं आता तो आप इस तरीके से भी मेकअप की स्टार्टिंग करेंगे ना तो बहुत अच्छे से आपको मेकअप का एक्सपीरियंस हो जाएगा। और आपको इस तरीके से जैसे जैसे मैं कर रही हूँ वैसे ही आपको करना है गाइज। बहुत अच्छे से आपकी क्या है ना आई मेकअप लॉन्ग लास्टिंग बनेगा इससे इससे। और कंसीलर आपके आइज़ के लिए मस्ट है, आप ज़रूर खरीदिए एक अच्छा कंसीलर जिससे कि आपके जो आई के एजेस है वो क्लीन हो जाएं और आपके जो डार्क स्पॉट्स हैं वो ना ना दिखें, हाइड हो जाएं। और इससे क्या होगा गाइज़ कि आप किसी भी कलर का अपने आइज़ पर ना आई शेडो लगाएंगे तो वो बहुत अच्छे से इन्हेंस होकर के आएगा उसका कलर, जो भी कलर आप अप्लाई करेंगे अपनी आइज़ पर। सो नेक्स्ट मैं यहाँ पर कर रही हूँ अपनी ब्रोंज़ को एक स्पूली की हेल्प से थोड़ा सा you know com कर रही हूँ कि जिससे कि वो थोड़ा सा इधर उधर हुए हुए हैं तो वो ठीक हो जाएँगे लाइन में आ जाएँगे। सो गाइज़ नेक्स्ट मैं यहाँ पर कर रही हूँ अपनी ब्रॉन्ज पेंसिल से। सॉरी ये लिप लाइनर है एज अ ब्रॉन्ज पेंसिल मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। आप, आपके पास अगर आईब्रो पेंसिल है वो भी आप कर सकते हैं गाइज़ आईब्रो को करना काफ़ी मस्ट है क्योंकि हम जब भी आई मेकअप करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा हमें इसकी नीड होती है क्योंकि हाई मेकअप तो हमारा अच्छा लगता है, लेकिन अगर हमारी ब्रॉन्ज अच्छी से शेप में नहीं है तो हमें उसको शेप में लाना ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इससे हमारा मेकअप बहुत अच्छे से दिखेगा, आई मेकअप बहुत ही बोल्ड दिखेगा, बहुत अच्छा दिखेगा गाइज़। मैंने अपनी दोनों ब्रॉन्ज को कर लिया है अच्छे से, लिप लाइन लगा करके मैंने इसको शेप दे दी है थोड़ा सा। और नेक्स्ट मैं यहाँ पर एक ट्रांजेक्शन कलर पिक करूँगी, ब्राउन कलर मैं ले रही हूँ यहाँ पर। आप भी इसी तरीके का लाइट कलर अपने ट्रांजेक्शन शेड बनाइए क्योंकि डार्क डार्क कलर को हम ट्रांजेक्शन शेड नहीं बनाते हैं। इससे क्या होता है ना, क्योंकि हम जब भी जो हमारी आईलेट होती है उस पर हम कोई भी डार्क कलर लगाते हैं तो वो अच्छे से मिक्स मैच हो जाता है, कलर बहुत अच्छा निकल करके आता है। जो भी हम इसको अपना डिज़ायर हमारा कलर होता है, जो भी हम अपने आई पर लगाना चाहते हैं तो वो बहुत अच्छे से निकल कर आता है। तो आप ध्यान रखिए जब भी आप एक ट्रांजेक्शन शेड ले रहे हैं तो वो लाइट कलर की लीजिए, इससे बहुत अच्छे से आपका मेकअप होगा गाइस, काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग बनेगा। और वैसे भी मैं Muslim wedding guest makeup look create कर रही हूँ तो इसमें थोड़े से डार्क कलर लेना ज़ाहिर सी बात है, डार्क कलर से बहुत अच्छा लुक आता है और डार्क कलर बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं मुस्लिम लोग। सो फेयर कलर तो इनका होता ही है, तो इस वजह से डार्क कलर के अगर हम आई शेडोज़ लगाएंगे तो बहुत अच्छा लुक निकल करके आएगा, बहुत अच्छा जाएगा किसी भी ड्रेस पर। सो ब्राउन और ब्लैक ब्लैक कलर हमारा किसी भी ड्रेस पर आराम से जाता है, तो आपको ब्राउन कलर पिक करना है। नेक्स्ट मैं यहाँ पर ले रही हूँ अपनी एम एम का कंसीलर ले रही हूँ, जिससे मैं अपनी आईलेट को थोड़ा सा शार्प दिखाने के लिए you know थोड़ा सा दूसरा कलर मुझे इस पर पिक करना है, तो इस वजह से मैं इसको जो हमने आईलेट पे जो हमारे कलर आया हुआ है ब्राउन, इसको अच्छे से लगा रही हूँ, इसको हाइड कर रही हूँ ताकि आईलेट पर मैं दूसरा कलर लगाऊंगी तो वो अच्छे से शो हो सके। सो, आप देख सकते हैं आपको कुछ इस तरीके से ही करना है गाइस। इससे मैं आई कट क्रीज हमारी ड्रॉ हो जाएगी। काफ़ी ज़्यादा मैंने बड़ी कट क्रीज ड्रॉ नहीं की है, छोटी सी की है क्योंकि बिगनर्स के लिए है और काफ़ी इजीली आप कर सकोगे इसको गाइस। काफ़ी टफ आई मेकअप मैंने नहीं किया, बहुत इजी टाइप इजी मेकअप किया है। सो आप इसको इजीली कर सकते हैं। नेक्स्ट मैं यहाँ पर ले रही हूँ अपने जैकलीन के पैलेट में से रेड कलर पिक करा है मैंने, शिमरी रेड कलर पिक करा है। सो आपको इस तरीके से कुछ एक अच्छे से ब्रश, आपके पास ब्रश होना ज़्यादा ज़रूरी है गाइज़। अगर आपके पास ब्रश नहीं है तो आप अपनी फिंगर की हेल्प से भी ये एक कलर पिक कर सकते हैं। सो गाइज़ मैं यहाँ पर शिमरी कलर मैंने यहाँ पे लिया है, रेड कलर, जो काफ़ी अच्छे से हमारी वेडिंग में जाएगा।
You know wedding guest makeup look है, Muslim wedding guest makeup look है तो ये उनकी अच्छे से उनकी किसी भी ड्रेस पर जाएगा। ब्राउन हमने ट्रांजेक्शन शेड लिया, रेड शिमरी कलर में अपनी आईलेट पे अप्लाई कर रही हूँ इनर कॉर्नर के पास। सो आप देख सकते हैं, आपको जस्ट इसी तरीके से अपनी आईज़ का मेकअप करना है, जो बहुत इजी हो जाएगा गाइज़ आपके लिए। और सो गाइज़ आपको इस तरीके की मेकअप वीडियोस, mackup tutorials अच्छे लगते हैं तो मेरी लाइक मेरी वीडियो को शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा एंड कमेंट में मुझे बताइए कि आपको किस तरह के मेकअप वीडियोस पसंद है। सो मैं आपके लिए उस तरीके की मेकअप वीडियोस बनाने की कोशिश करूँगी। सो, आप देख सकते हैं गाइज़ मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और कमेंट में मेरे साथ अपना फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा। सो मुझे अच्छा लगेगा। तो आप देख सकते हैं गाइज़ कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है ये रेड कलर। और आप नेक्स्ट मैं यहाँ पर ले रही हूँ dark brown shade, dark brown shade ले रही हूँ, कॉफ़ी शेड में जो होता है थोड़ा, उसको हम अपनी कॉर्नर पे कॉर्नर पे आउटर कॉर्नर पे मैं इसको लगाऊंगी एक कट कट क्रीज ब्रश के साथ में। सो, इससे क्या होता है ना, कट क्रीज ब्रश हमारी जो उसी शेप में देता है, आइज़ की शेप एकदम से वो आ जाती है। आप देख सकते हैं आइज़ की शेप ही अच्छे से दे देता है, इसलिए हम कट क्रीज ब्रश को यूज़ करते हैं। सो, आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से यहाँ पर इसको अप्लाई कर रही हूँ। थोड़ा सा जेंटली आपको करना है और जो ब्रश है ब्रश को आपको पकड़ते हुए ध्यान रखना है कि थोड़ा सा दूर से आप उसको पकड़े, जिससे क्या होगा कि आपका जो आप जो भी कलर पिक कर रहे हैं और अपनी आइज़ पर लगा रहे हैं वो ज़्यादा डार्क नहीं होगा एकदम से, वो आपके डिज़ायर कलर की तरफ जाएगा जिस तरीके का आप चाहते हैं। क्योंकि अगर आप बहुत ज़्यादा आगे से पकड़ेंगे उससे क्या होगा ना, एकदम से सारा कलर ना आपकी आइज़ पर चला जाएगा और वो बहुत you know कितने ज़्यादा कितने ज़्यादा डार्क्स होते हैं कलर्स की पिगमेंटेशन काफ़ी अच्छी होती है तो ख़राब हो जाएगा आपका मेकअप इस वजह से, क्योंकि जल्दी से हटता भी नहीं है, इसलिए काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग आई शेडोज़ हैं ये। सो, अगर आप लेना चाहते हैं तो इसको लीजिए, मैं रिकमेंड करूंगी आप जैकलिन हील का आई शेडो पैलेट लीजिए, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, आपको फ्लिपकार्ट पे अमेज़ोन पे आराम से मिल जाएगा। इसकी पिगमेंटेशन काफ़ी अच्छी है और इसमें शेड्स भी काफ़ी सारे अवेलेबल हैं। सो गाइज़ आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे एक लाइट सा क्यूट सा मेकअप मैंने यहाँ पर किया है आई का। सो नेक्स्ट मैं यहाँ पे थोड़ा सा बोल्ड आईलाइनर लगा रही हूँ। आप देख सकते हैं गाइज़ आपको लाइनर लगाते समय एक चीज़ का ध्यान रखना है, आपको इनर कॉर्नर से स्टार्ट करना है अपने लाइनर को। एक थिन ब्रश आपको लेना है आईलाइनर के लिए। सो, आप इसको इनर कॉर्नर से स्टार्ट करेंगे और आउटर कॉर्नर तक जाएंगे और एक वी की शेप आप दे देंगे। उसके बाद आपको थोड़ा सा डबल बोल्ड कर लेना है। इससे क्या होगा, आपका बोल्ड आईलाइनर क्रिएट हो जाएगा। या आपको कैमरे में इतना ज़्यादा थिन नहीं लग रहा है, सॉरी बोल्ड नहीं लग रहा है, लेकिन रियल में आई मेकअप बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था और काफ़ी अच्छे से यहाँ पर मैंने इसको लगाया है। आप भी देख सकते हैं, अगर आपको लाइनर लगाना नहीं आता तो आप इस तरीके से लगाएंगे ना तो काफ़ी अच्छा हो जाएगा। देखिए गाइज मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखा रही हूँ कि किस तरीके से लग रहा है आई मेकअप, क्योंकि दूर से ज़्यादा लाइट दिख रहा था, कुछ पता नहीं चल रहा था इसलिए।
सो गाइज़ आपको विंग ड्रॉ करना है एक बहुत अच्छा लाइनर लगाने के लिए आपको विंग ज़रूर लगाना है। इससे क्या होता है, हमारा आइज़ ना काफ़ी बड़ी बड़ी दिखती हैं और ब्यूटीफुल सी लगने लगती हैं तो इस वजह से आपको एक विंग लाइनर ज़रूर ड्रॉ करना है। सो गाइज़ जो भी हमारे फेस पे फॉल आउट हुआ था, हमने जो आई मेकअप किया है उसका थोड़ा भी शिमर वगैरह हमारे फेस पे गिर गया तो उसको मैं एक ब्रश की हेल्प से रिमूव कर रही हूँ। सो, इसके बाद मैं अपने फेस को थोड़ा सा कॉन्टोरिंग करूँगी क्योंकि मैंने बेस को काफ़ी ज़्यादा हैवी नहीं बनाया है। मैंने सिर्फ एक कंसीलर और एक क्रीम से मैंने अपने बेस को बनाया काफ़ी लाइट, जो कि हर किसी के पास अवेलेबल होता है यार, इतने सारा बेस हर किसी के पास अवेलेबल नहीं होता। यहाँ पे मैंने प्राइमर का यूज़ नहीं किया था इसलिए, क्योंकि मुझे प्राइमर की नीड नहीं थी। अगर आपको है तो आप कर सकते हैं, ठीक है। सो नेक्स्ट मैं यहाँ पर अपने एक ब्लू कलर की पेंसिल से, ब्लू काजल पेंसिल से मैं अपनी आँखों में काजल डाल रही हूँ। वाटर लाइन वाटर लाइन पर मैं अपने काजल डाल रही हूँ। सो आप देख सकते हैं गाइस, काजल इस तरीके से अगर आप डालेंगे तो काफ़ी अच्छा लगेगा और फैलेगा भी नहीं। सो, आप देख देखिए नेक्स्ट मैं यहाँ पर एक कलर पिक किया है जो रेड और ब्राउन था, उसको मिक्स मिक्स करके मैंने यहाँ पर एक कलर पिक किया है एक पेंसिल ब्रश की हेल्प से, और उस उसको मैं नीचे अपनी अंडर आई पे, अंडर आई वाटर लाइन के पास मैं लगा रही हूँ। बहुत ही अच्छा लुक लाने के लिए काफ़ी बड़ी बड़ी आंखें हमारी लगती हैं और मेकअप भी इनकम्प्लीट होता है, भी काफ़ी इनकम्प्लीट होता है अगर आप नीचे आई शेडो नहीं लगाते हैं तो। आपको आई शेडो लगाने की थोड़ी बहुत ट्रिक पता होनी चाहिए गाइज़, और आप मेरी इस ट्रिक्स को फॉलो कीजिए तो आपको आई शेडो लगाने का बहुत अच्छा एक्सपीरियंस हो जाएगा और बहुत अच्छे से आप अपने खुद का मेकअप तो कर ही लोगे गाइज़। सो आप मेरे वीडियोस को फॉलो कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपके लिए आगे भी बहुत अच्छे अच्छे ट्यूटोरियल्स लेकर के आऊँगी। सो, आपको मैंने step by step बहुत इजी चीज़ें मैंने यहाँ पर दिखाई हैं आपको मेकअप के लिए। सो गाइस, जो भी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं मेकअप में तो मैं आपको यहाँ पे सारी चीज़ें दिखा रही हूँ इजी तरीके से, तो आप इसको कीजिए, काफ़ी अच्छे से आपका लुक जो है वो काफ़ी अच्छा निकल करके आएगा। आई मेकअप करना बहुत इंपॉर्टेंट है, मस्ट है, आप इसको ज़रूर कीजिएगा गाइस। और आप देख सकते हैं मैं अच्छे से यहाँ पर अपनी शेप दे रही हूँ आँखों को काजल की हेल्प से। सो आप देख सकते हैं मेरा आई मेकअप तो कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट मैं यहाँ पर ले रही हूँ हाईलाइटर। हाईलाइटर मैं अपने हाई हाई पॉइंट्स पर लगाऊंगी। आपको ध्यान रखना है ब्रॉन्ज के नीचे वाले एरिए पे और आई शेडो से ऊपर वाले एरिए पे आपको अपने हाईलाइटर को लगाना है। इससे क्या होगा, आपके जो आँखें हैं ना वो बहुत खूबसूरत लगेंगी और बड़ी बड़ी काफ़ी लगेंगी। आप इनर कॉर्नर पे भी लगाइए, मैंने यहाँ पे स्किप कर दिया इनर कॉर्नर पे लगाना। Then मैं अपने बालों को देखने लगी। सो नेक्स्ट यहाँ पर आपको ब्राउन शेड पिक करना है। ब्राउन शेड ले रही हूँ मैं एज अ कॉन्टोरिंग उसको मैं यूज़ करूँगी गाइज़ अगर आपकी नोज़ भी मेरी तरह थोड़ी सी फूली फूली है, मोटी है तो आपको कॉन्टोरिंग ज़रूर यूज़ करनी है गाइज़ और कॉन्टोरिंग के लिए ज़्यादा प्रैक्टिस आपको नीड नहीं है, जिस तरीके से मैं कर रही हूँ, आपको उसी तरीके से करना है। अगर आपके पास कॉन्टोरिंग ब्रश नहीं है तो आप फिंगर से भी उसको कर सकते हैं। फिर मैं एक ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से उसको ब्लेंड कर रही हूँ। सो, इससे क्या होता है ना हमारी फेस थोड़ी सी जो सॉरी नोज़ जो हमारी थोड़ी सी मोटी है तो वो हमारी पतली लगने लगती है। फेस में बाकी मैं अपने थोड़ा सा चिक्स बोन्स के नीचे मैं अपने एक ब्राउन शेड को ड्रॉ कर रही हूँ। एज अ फेस कॉन्टोरिंग मैं उसको कट बना रही हूँ जिससे जिस तरीके से मैं कर रही हूँ सेम उसी तरीके से आपको अपने फेस पे करना है। अगर आपका फेस थोड़ा सा मोटू है गोलू मोलू सा है सो आपको ये ट्राई ज़रूर करना है गाइज़ बहुत ही अच्छे से हो पाएगा आपके साथ, ठीक है? सो नेक्स्ट मैं यहाँ पे ब्लश लगा रही हूँ। ब्लश के लिए मैं as a eye shadow use कर रही हूँ as a eye shadow use कर रही हूँ as a brush blush use कर रही हूँ आई शेडो को, ठीक है? तो आपको कर लेना है ये अच्छे से। नेक्स्ट मैं यहाँ पे एक वही लिप लाइनर को ले करके लिप लाइन कर रही हूँ। इससे क्या होगा, आपकी लिपस्टिक में बहुत ही ब्यूटीफुल सा कलर निकल करके आएगा गाइज और बहुत ही अच्छी बाउंड्री आपके लिप्स की बन जाती है, जिससे हमारी लिपस्टिक बहुत ही सुंदर लगती है। सो आप देख सकते हैं मेरा मेकअप तो कंप्लीट हो ही चुका है। नेक्स्ट मैं यहाँ पे बस एक लिपस्टिक ले रही हूँ बोल्ड कलर की, जो ऑल टाइम फेवरेट है मेरी, ब्राउन कॉफ़ी कलर शेड है मेरा। सो, बहुत अच्छी लगती है मुझे ये, मैं हमेशा इसको यूज़ करती हूँ, ठीक है। तो आपको ये करना है, आपके पास कोई भी लिपस्टिक है वो आप यूज़ कर सकते हैं। आपको मेकअप स्टेप्स को इसी तरीके से फॉलो करना है, काफ़ी इजी तरीके से मैंने यहाँ पे आपको बताया है गाइज़, आप इसको ज़रूर फॉलो कीजिए। सो, आपको मैं यहाँ पर एक हेयर स्टाइल भी दिखाऊंगी, इजी सा क्यूट सा। सो, आपको करना है उसको, ठीक है। बाकी नेक्स्ट में यहाँ पे लास्ट स्टेप मेरा रह चुका है, वो है हाईलाइटिंग। सो मैं हाईलाइटिंग कर रही हूँ, आपको कर लेनी है इसी तरीके से। बहुत ही ब्यूटीफुल सा कलर निकल के क्या आएगा, बस अपनी नोज़ को हाईलाइट करना है और हमारा मेकअप कंप्लीट हो जाएगा गाइस। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा आपको, इसको टेन टू फिफ्टीन मिनट्स आपको सिर्फ लगेंगे इस मेकअप को करने में। मस्त यार, इतना तो कर ही सकते हैं, हम वेडिंग में जा रहे हैं तो अपने आप को अच्छा दिखाना है तो हमें इतना तो करना ही पड़ेगा अपने लिए। आप देखिए और कहाँ कहाँ पे मैं अपने हाई पॉइंट्स पर मैं इसको हाईलाइट कर रही हूँ एक ब्रश की हेल्प से। हाइलाइटर हमारे फेस को टोटली चेंज कर देता है गाइस, बहुत ही ब्यूटीफुल सा कलर हमारे फेस पर आ जाता है, you know enhance हो जाता है हमारे मेकअप। अगर हमने बहुत लाइट मेकअप भी किया है वो भी बहुत ही ब्यूटीफुल सा लगता है। हमारे हाई पॉइंट्स होते हैं, थोड़ा सा टी जोन और एरिया, नोज़ और चिक बोन्स, और ये सारी चीज़ें हमें करनी है अपने मेकअप में। सो आपका मेकअप लुक काफ़ी अच्छा लगेगा। नेक्स्ट मैं यहाँ पे एक हेयर स्टाइल आपको बता दे रही हूँ, क्यूट सा। सो आप देख सकते हैं मैंने अपने हेयर्स को कॉम किया है और कॉम करने के बाद मैं यहाँ पे एक पिन अप करूँगी। अच्छे से मैंने यहाँ पे कॉम कर लिया है गाइस अपने बालों को। नेक्स्ट मैं यहाँ पे एक पिन लेकर के काफ़ी बड़ी सी पिन मुझे लेनी है जो बहुत ही ब्यूटीफुल सा लुक मेरे मेकअप को लाएगी।
सो guys ये है मेरा फाइनल लुक, आप देख सकते हैं गाइज ये लुक मैंने क्रिएट किया है आपके लिए। सो, आप Muslim wedding guest makeup look इस तरीके से आप क्रिएट कर सकते हैं गाइज। सो गाइज़ ये मैंने फ़र्स्ट टाइम किया है। अगर आपको अच्छा लग रहा है मेरा मेकअप तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। तो चलो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।